तो कार्यक्रम करते करते ही खबर आ गई कि जेडीयू के पदाधिकारी, राष्ट्रीय पदाधिकारियों की जो बैठक होनी थी वो ख़त्म हो गई और राष्ट्रीय अध्यक्ष पर कोई चर्चा नहीं हुई। हालांकि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक कल है और उसमें इस बात पर आज राष्ट्रीय पदाधिकारियों में चर्चा हुई कि राजनीतिक प्रस्ताव में कौन-कौन से मुद्दे होने चाहिए। खैर, राष्ट्रीय अध्यक्ष का मसला इस, इस बैठक में होता भी नहीं। निगाहें ये लगी हैं कि Nitish Kumar की पार्टी जेडीयू क्या करेगी, 29 तारीख को Nitish Kumar के पार्टी में क्या फैसला होगा और 2024 के loksabha chunav में bihar में क्या होगा। आ, मैं कुछ और लोगों के साथ चाय की दुकान पर, शाम ढल चुकी है, हूँ। आपका नाम क्या है या आप मुझे बताइए Nitish Kumar, आपको क्या लगता है क्या होगा कल?
Nitish Kumar हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री मटेरियल है, क्योंकि Nitish Kumar सत
प्रधानमंत्री मटेरियल थे कि हैं?
हैं अभी करंट 24 में Nitish Kumar 17 साल से bihar को चला रहे हैं, एक भी दाग उनके कुर्ते के ऊपर नहीं है। लोग कहते हैं पलटू है ये, ये कुछ ऐसा कैसे हो सकता है? एक ही आदमी सत्ता में काबिज होता है, कुछ तो काबिलियत है ना उसके अंदर। रेल मंत्री रहे, उनका काम देखिए, रेल मंत्री में क्या, एक भी गाड़ी लेट नहीं होती थी। आज ईमानदारी शराफत में Nitish Kumar है और ये जो इंडिया है, इंडिया को खड़ा करने वाला Nitish Kumar है।
उनको तो नहीं, इंडिया में चार बैठक हो गई, कुछ पता नहीं।
नहीं, संयोजक Nitish Kumar ही बनेंगे, आप देख लीजिएगा। अगर Nitish Kumar नहीं बने तो इंडिया गठबंधन मुश्किल में आ जाएगा, मैं आपको कहता हूँ।
लेकिन पहली जो इंडिया गठबंधन की बैठक थी उसमें Nitish Kumar को जो तवज्जो मिली, तो लगता नहीं कि वो चौथी बैठक तक आते आते काफी कम हो गई।
ये अपना अपना नजरिया है, कुछ कम नहीं हुआ, उनसे बात हुई है। अगली बैठक में मेरे को अंदाजा वो संयोजक बनेंगे इंडिया के।
आपको लगता है कि इंडिया गठबंधन अगर एक होके लड़ गया, अलग अलग लड़ा तो नतीजा चुनाव होने से पहले ही डिक्लेयर है, अगर एक होके लड़ा तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बीजेपी को 2024 में कोई टक्कर दे पाएगा?
अगर एक होके लड़ता है इंडिया तो 273 274 तक जाएगा इंडिया। आप देख लीजिएगा, bihar के अंदर 40 सीटें हैं, साथ में झारखंड लगता है 12 सीटें हैं, बंगाल लगता है। यहाँ पे बीजेपी का क्या है बताइए आप मुझे? कितनी स्टेट है जहाँ बीजेपी है नहीं? तेलंगाना में बीजेपी नहीं है, क्या है? कुछ भी नहीं है। सिर्फ यही इतने 25 सीटें राजस्थान की लगा लो, इससे ज़्यादा तो बढ़ नहीं सकती ना। मध्य प्रदेश की पूरी सीटें इनके पास है, हरियाणा की इनके पास है पूरी की पूरी सीटें, अपना गुजरात की सीटें इनके पास है, और इससे ज़्यादा कहाँ से सीटें आएंगी बताइए आप मुझे। अगर इंडिया एक कैंडिडेट पूरे पे लड़ता है बीजेपी के सामने तो 100% चुनाव बहुत अच्छा होगा और इंडिया जीतेगा। और मेरा इंडिया से कोई लेना देना नहीं है, मैं आपको ये बता रहा हूँ, इंडिया बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से लीड करता हुआ आगे बढ़ रहा है।
पंडित जी तो bihar के हैं, इनको मैं जानता हूँ। ये जो राय दिए हैं, इनकी राय पर आपकी राय क्या है?
सबकी अलग अलग राय है। राय आ मशविरा तो सब लोग जान रहा है। Nitish Kumar जी के ऊपर कोई दाग नहीं है, अभी तक नहीं लगा है दाग। दाग तो बहुत है लेकिन दाग लगा नहीं है। और जो हाल इंडिया गठबंधन का है शुरू से ही देखा गया है। शुरू वाला बैठक में ही केजरीवाल भाग के खड़ा हो गया था, दूसरे वाला बैठक में दूसरा आदमी भाग के खड़ा हुआ, तीसरे वाला बैठक में तीसरा आदमी भाग के खड़ा हुआ।
कहाँ भाग के खड़ा हुआ? अभी चौथी बैठक में सब आए थे, नहीं आए थे? भाग के खड़ा।
अरे आए तो थे, नीतीश जी का खुद मुंह लटका हुआ था, चूंकि उनको कोई जो है ना तवज्जो वैसा नहीं दिए जिस तरह नीतीश जी लग के इंडिया गठबंधन खड़ा किए, उस हिसाब से इंडिया गठबंधन में इनका कोई तवज्जो नहीं दिया। केजरीवाल और ममता बनर्जी सीधे सीधी खड़गे का नाम ले लिया और तब से नीतीश जी कटे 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 रह रहे हैं।
अच्छा, ये बैठक काहे कर रही है जो हो रही है?
हमें ये तो कुछ आपसी तालमेल है और लगता है कुछ झुकाव भाजपा तरफ हो रहा है, लेकिन अब पता नहीं, ये राजनीति है, देश का राजनीति जो है ना बहुत घिनौना हो चुका है। उस स्थिति में देश के व्यवस्था के लिए मूलतः नेताओं को आना चाहिए। केवल अपना सत्ता बनाने में सभी लगा हुआ है, जनता के ऊपर किसी का निगाह, चाहे रोजगार के ऊपर किसी का निगाह नहीं है। भाजपा कर रही है अपने में तो भाजपा बहुत कर रही है और कर भी रहा है और होगा भी। इस बार जो है ना लोग कहता है जो हाँ भाजपा आ, को कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत तो नहीं ही है, कोई टक्कर में ही नहीं है। क्योंकि हम लोग किस परे हैं चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में, ये कहावत जो है ना हकीकत चरितार्थ होगा। और लगता है जो भाजपा इस बार 400 के पार जाएगी और 400 के पार ही नहीं जाएगी, 400 के पार, 400 400 पार जाएगी और भाजपा में सब जगह बढ़ेगी सीट।
चार सौ के पार अभी एक और मिले थे चार सौ पार। सीट का कुछ तो है नहीं कि कहाँ के कहाँ बढ़ेगी।
और bihar में आप खास करके देखिएगा, मेरा बात को आप मिलाइएगा, लालू जी और नीतीश जी इसी फंडे में समाप्त हो जाएंगे इस बार bihar में, और फुल मेजोरिटी में आएगा भाजपा। इसको आप लिख लीजिएगा, इसे कोई काट नहीं सकता है।
आपके भी कुछ विचार हैं इस पर? आज ठंडक है ज़्यादा कल के मुकाबले, और लोग भी अगर आप देखिए दिल्ली में कनॉट प्लेस में इक्का दुक्का लोग, जिस इलाके में मैं हूँ इधर भी देखिए, हालांकि नौ नए साल की पूर्व संध्या पर यहाँ एकदम मजमा लगता है, लेकिन अभी आदमी बहुत कम है, ठंड थोड़ा ज़्यादा है। आपका क्या मानना है देश की राजनीति में और bihar में और बीजेपी का 2024 में क्या हालचाल है और Nitish Kumar ये क्या कर रहे हैं और क्या होगा?
मेरा जो पूरा पूरा अनुमान है, बीजेपी की कम से कम तीन तीन सौ पैंसठ के आसपास सीटें आएंगी। यदि मैं
हर आदमी देश के सीट का एकदम आंकड़ा लगा लिया।
मैं बिल्कुल कैलकुलेशन के हिसाब से लगाता हूँ और बिल्कुल एग्जैक्ट लगा के चलता हूँ मैं। और मेरा अनुमान कम से कम ये समझ लीजिए हर इलेक्शन के अंदर उन्नीस बीस रहता है। सब यहाँ पर बैठे थे जब ये मध्य प्रदेश का इलेक्शन हो रहा था, छत्तीसगढ़ का इलेक्शन हो रहा था। छत्तीसगढ़ का स्पष्ट तौर पे मैं कह के चल रहा था कि स्पष्ट तौर पे कह के चल रहा था कि छत्तीसगढ़ बीजेपी हंड्रेड वन परसेंट जीत कर आएगी। तेलंगाना नहीं जीती, तेलंगाना की ना जीतने की वजह भी मैं बता देता हूँ, वरना कांग्रेस की गवर्नमेंट वहां पर भी नहीं आती, कांग्रेस की गवर्नमेंट वहां पर भी नहीं आती यदि बीजेपी सिर्फ मात्र उन्नीस सीटों पर नहीं लड़ती तो। यदि वो पूरी सीटों पर लड़ती तो हंड्रेड वन परसेंट तेलंगाना में
कहाँ पे? कितनी सीट पर लड़ी?
सिर्फ बीस सीटों पे सर।
अरे यार यही तो मुश्किल है।
बीस सीटों पे लड़ी सर, पूरी सीटों पे नहीं लड़ी तेलंगाना में सर।
पूरी सीटों पे लड़ी है।
नहीं जी, पूरी सीटों पे नहीं, बीस सीटों पे लड़ी है, बीस सीटों पे लड़ी है। बीस सीटों में सिर्फ आठ सीट आठ सीटें लेके आई हैं।
अच्छा बहरहाल चलिए चलिए अच्छा चलिए, आप भूल गए कि एमआईएम और बीजेपी में क्या फर्क है। बहरहाल ये
नहीं है, ये बहुत जमीन आसमान का अंतर है सर, दोनों एक उत्तर और दक्षिण का।
अरे किसके बीस सीटें छोड़िए, अब आप इसी तरह बता रहे हैं। राजस्थान में लोकसभा की कितनी सीटें?
राज्यसभा दो सौ एक सीट है,
लोकसभा की
लोकसभा की लोकसभा की पच्चीस सीटें, पच्चीस या छब्बीस सीटें।
गुजरात या मध्य प्रदेश में?
मध्य प्रदेश में इकतीस सीटें, उनतीस इकतीस, इकतीस के आसपास।
तो चलो उनतीस इकतीस होता तो मध्य प्रदेश राजस्थान में बीजेपी का कुछ बढ़ेगा कि नहीं?
बढ़ना क्या है, जो एक एक बची हुई है वो भी आ जाएगी पूरी। मध्य प्रदेश की एक सीट रह गई थी ना, इस बार देख लेना वो भी घसीट के लिए आएंगे, पूरा का पूरा रह जाएगा, क्लीन स्वीप हो जाएंगे वहां से।
चलिए ठीक है,
इस बार बीट करेंगे, याद रख लेना। तमिलनाडु के अंदर से हंड्रेड परसेंट कम से कम कम से कम पांच सीटें लेके आएगी बीजेपी, हंड्रेड परसेंट पांच सीटें।
चलिए ठीक है। माहौल क्या हमें बस आज इतना ही। अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी। कैमरामैन राणा के साथ Rajiv Ranjan, News24 Delhi.